Hello students, welcome back to my channel. मेरा नाम है meena malik और आपका मेरे YouTube channel Study LoveR पर स्वागत है। तो जैसे कि लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था हमारा 2.4 एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट, तो अब हम डिस्कस करेंगे हमारा जो सेकंड पार्ट है वो वाला। उसके अंदर भी हमने क्या किया था कि जो हमारे नंबर गिवन थे हमें वन बाई टू, वन और माइनस टू, हमने वेरीफाई किया था कि वो जीरोज हैं और उसके बाद हमने Relation देखा था कोफिशिएंट का उसके साथ, ठीक है, उन जो हमारे जीरोज थे उनके साथ। तो ऐसा ही काम हमें यहाँ पे करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं हमारे पास जो इक्वेशन है क्यूबिक इक्वेशन पॉलिनोमियल, ठीक है, वो कौन सी है वो लिख लेते हैं पहले। तो ये है हमारे पास x की cube minus four x square plus five x minus two. ये हमारा यहाँ पे सेकंड पार्ट है फर्स्ट क्वेश्चन का। तो चलिए अब हम इसको सोल्व कर लेते हैं। तो अब इसके अंदर क्या है, जो हमारे जीरोस हैं वो गिवन है 2, 1 और 1। अब पहले तो हम इसको वेरीफाई करेंगे कि क्या ये इसके जीरोस हैं या नहीं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे 2 रखेंगे, 2 की cube four into two square plus five into two minus two. तो जब इसको सोल्व किया तो यहाँ से 8 बनेगा, ये टू टू जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, यहाँ से टेन माइनस टू। अब यहाँ पे टेन और एट एटीन हो गए क्योंकि ये प्लस के हैं दोनों और ये दोनों नेगेटिव है तो ये भी माइनस एटीन हो गया। तो मीन्स यहाँ पे क्या आया कि plus eighteen minus eighteen is equal to zero. तो मीन्स हमारा टू यहाँ पे क्या है, इसका जीरोज है ये, ठीक है। फिर अगर हम x को वन पुट करते हैं तो यहाँ पे वन पुट करेंगे तो वन की क्यूब माइनस फोर वन की वन का square plus five into one minus two. तो यहाँ पे आएगा वन का क्यूब वन, यहाँ पे माइनस फोर, यहाँ पे प्लस फाइव और माइनस टू। तो फाइव में वन ऐड करेंगे तो क्या बनेगा सिक्स, और माइनस फोर में माइनस टू ऐड करेंगे तो माइनस सिक्स। तो six minus six is equal to zero, ठीक है। तो यहाँ से हमने हम क्या कंफर्म किया, वेरीफाई किया कि टू और वन, ठीक है, अगर ये वाला वन भी पुट करेंगे तो सेम यही ऐसे ही आंसर आएगा। तो ये हमारे जीरोज हैं। अब हमें क्या करना है, अब हमें Relation फाइंड वेरीफाई करने हैं। तो Relation हमने जैसे कि लास्ट क्लास में भी देखे थे कि हमारे पास तीन Relation होते हैं, दो सम वाले होते हैं और एक प्रोडक्ट वाला। तो सबसे पहले अगर हम देखें कि फर्स्ट जो हमारा Relation होता है वो alpha plus beta plus gamma है, और हमारे पास इक्वेशन जैसे कि ये है, तो इसके अंदर ए बी सी डी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो अल्फा है हमारे पास टू, बीटा है हमारे पास वन और गामा भी है हमारे पास वन, और ए की वैल्यू जो है हमारे पास वो है वन, और बी की वैल्यू है हमारे पास माइनस फोर, और सी की वैल्यू है हमारे पास फाइव, और डी की वैल्यू है हमारे पास माइनस टू। तो अब ये जो वैल्यूज हैं अब इनको वेरीफाई करेंगे तो अल्फा प्लस बीटा plus gamma equal था हमारे किसके, माइनस बी बाय ए के। अब पहले अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड में जब हमने alpha plus beta plus gamma किया तो हमारे पास आया two plus one plus one, तो ये बन गया हमारा फोर। अगर हम राइट हैंड साइड की बात करें यहाँ पे, तो राइट हैंड साइड में है हमारे पास माइनस बी बाय, तो माइनस बी बाय ए। तो अगर हम यहाँ पे बी की वैल्यू रखें तो बी की वैल्यू हमारे पास क्या है, माइनस फोर, तो यहाँ पे माइनस फोर रख दिया, माइनस ऑलरेडी यहाँ पे रिलेशन में भी था, और बाय में ए, ए हमारा यहाँ पे क्या है वन, और माइनस इंटू माइनस करेंगे तो प्लस हो जाता है, तो यहाँ पे प्लस का फोर आ गया, और जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड थी वो भी क्या थी, फोर आई थी, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पे हमारा जो फर्स्ट रिलेशन है वो वेरीफाई हो गया। अब अगर हम यहाँ पे बात करें सेकंड रिलेशन की, तो सेकंड रिलेशन हमारा कौन सा है, वो है हमारा प्रोडक्ट वाला, प्रोडक्ट के सम का, मीन्स दो दो जो जीरोज हैं उनको प्रोडक्ट करेंगे और उनका सम। जैसे कि हमारे पास होता है alpha beta, beta plus gamma और गामा प्लस अल्फा, ठीक है, गामा इंटू अल्फा। तो अब जो इनका ये वेरीफाई करना है, ये किसके इक्वल आता है, सी बाय ए के। अगर हम पहले यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड की बात करें तो लेफ्ट हैंड साइड में अगर हम वैल्यू को सब्सटीट्यूट करें, पुट करें, तो हमारे पास क्या आएगा, अल्फा हमारा टू है, बीटा वन और गामा वन, तो alpha into beta plus beta into gamma in plus gamma into alpha, तो ये बन गया। अब इनकी मल्टीप्लाई करवाएंगे तो टू वन जा टू, वन वन जा वन, टू वन जा टू, तो जब इनको ऐड करेंगे तो कितना आया, फाइव। अब लेफ्ट हैंड साइड तो हमारी फाइव आ गई। अब हम चेक करेंगे कि हमारी राइट हैंड साइड कितनी आती है यहाँ पे सी बाय ए की वैल्यू पुट करने पर। तो सी बाय ए, सी की वैल्यू है हमारे पास यहाँ पे फाइव और ए की वैल्यू है हमारे पास यहाँ पे वन, तो सी बाय ए हमारा यहाँ पे क्या आया, फाइव। तो अब यहाँ पे भी हमारी जो राइट हैंड साइड है और लेफ्ट हैंड साइड है वो इक्वल आ गई। तो ये था हमारा सेकंड रिलेशन। अब हम देखते हैं हमारा जो थर्ड रिलेशन है। तो थर्ड रिलेशन के अंदर हमें क्या फाइंड आउट करना है, उसके अंदर हमने हमने क्या करना है, प्रोडक्ट लेना होता है और वो इक्वल दिखाना है डी बाई ए के, ठीक है। लेफ्ट हैंड साइड हमारी ये होगी और राइट हैंड साइड हमारी ये होगी। तो अब हम इसका आंसर फाइंड आउट करते हैं। तो इसको अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, जो अल्फा बीटा और गामा है पहले उसका प्रोडक्ट लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड पहले देखेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लेफ्ट हैंड साइड की बात करते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास alpha into beta into gamma है। अल्फा की वैल्यू टू, बीटा की वैल्यू वन और गामा की वैल्यू वन। जब इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे टू वन जा टू, टू वन जा टू, तो यहाँ से हमारे पास आएगा टू। और अगर हम बात करें यहाँ पे राइट हैंड साइड की डी बाय ए करने की, ठीक है, तो डी बाय ए करेंगे तो डी की वैल्यू हमारे पास कितनी है, डी की वैल्यू है हमारे पास माइनस टू, तो माइनस टू और ऑलरेडी माइनस भी है आगे भी यहाँ पे, ठीक है, तो माइनस ऑफ माइनस टू और बाय में ए, ए की वैल्यू है हमारे पास वन, तो जब माइनस माइनस करेंगे तो प्लस का हो जाएगा, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगी टू। तो ऐसे करके हमारी जो लेफ्ट हैंड साइड है वो राइट हैंड साइड के इक्वल आ गई। ठीक है, तो ये था हमारा जो क्या था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का सेकंड पार्ट था जो अब अभी हमने डिस्कस कर लिया। ठीक है, तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल मत भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक जरूर करें, जिससे आपको मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye and all the best.